ओम शांति। मेरा नाम bk प्रीतिका बहन और मुझे अपने भाग्य पर बहुत नाज है कि बचपन से मुझे उस परमात्मा की खोज के लिए नहीं निकलना पड़ा और जैसे ही आंख खुली तो मुझे शिव बाबा का ही परिचय मिला भगवान के रूप में। और कौन भगवान है इस और ध्यान बिल्कुल भी नहीं गया। पूरा परिवार ज्ञान में चलता था और ऐसा विशेष अनुभव बचपन से रहा कि जब भी छुट्टियां होती थी स्कूल से तो हम सेंटर पर ही जाते थे अपनी छुट्टियां स्पेंड करने के लिए और वहाँ दीदियों का इतना प्यार मिलता था, इतनी विशेष पालना मिलती थी कि घर से हमें लेने के लिए आते थे कि अब चलो अब घर जाना है। तो हमें ये लगता था कि नहीं, अभी तो और छुट्टियां बची हैं तो हमें यहीं रहना है। जब कोई घर में रिश्तेदार आते थे उस समय पर तो वो सभी को भी ये एहसास हो चुका था कि वो बच्चे हमें घर पर नहीं मिलेंगे और वो आश्रम पर मिलेंगे। तो बहुत अच्छा बचपन से ही परमात्मा की छत्र छाया का अनुभव किया और धीरे-धीरे जैसे जीवन आगे बढ़ता गया और हम बाबा की छत्र छाया में भी रहे तो कई तरह की परीक्षाएं जीवन में आई, लेकिन उन परीक्षाओं को भी बाबा की याद से पास किया। ऐसा अनुभव होता था कि बाबा जैसे कदम-कदम पर हमें प्रोटेक्ट कर रहा है, बहुत सारी चीज़ें सिखा रहा है, जो कहीं ना कहीं कमियां थी उन्हें जैसे बाहर निकालने के लिए कह रहा है कि आगे आपको सेवा करनी है और आपके अंदर ये कमी नहीं होनी चाहिए। तो मेरे अंदर बचपन से ही फियर बहुत ज़्यादा था। इतना था कि जब भी कोई घर पर कोई रिश्तेदार आते थे तो उनके उनके सामने नहीं आना। और फिर जब स्कूल में भी हम जाते या कोई स्पीच बोलनी होती थी या हाउसेस बने होते थे स्कूलों में, तो वहाँ पर भी जिस दिन टर्न होती थी उस दिन नहीं जाना, मतलब स्टेज फियर बहुत ज़्यादा था। तो बहुत छुट्टियाँ मैंने इसी के कारण की हैं स्कूलों में।
लेकिन जब मैं प्लस वन में आई तब मुझे कहीं ना कहीं ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि मुझे इस फियर को अपने अंदर से ख़त्म करना है, क्योंकि पेरेंट्स भी कहते थे कि आपको ये फियर है जिस वजह से आप अपनी विशेषताओं को हाईलाइट नहीं कर पाते हो, आप कर सकते हो। और टीचर्स होते थे वो भी बहुत अप्रिशिएट करते थे कि बच्चे आपको आगे जाना है तो आपको आ, मतलब कि ये फियर अपने अंदर से निकालना होगा। तो टीचर्स बहुत हेल्प करते थे कि ये फियर बाहर आ जाए, कहीं ना कहीं हाउस लीडर बना देते थे कि शायद इनके अंदर का वो फियर बाहर आ जाए, कोई बच्चा नहीं आया तो फिर इन्हें ही बोलना पड़ेगा। लेकिन कहीं ना कहीं मैं डांट खा लेती थी, लेकिन स्टेज पर नहीं जाना है तो नहीं जाना है, मतलब इतना फियर मेरे अंदर था। तो <clears throat> एक बार जब ऐसा समय आया कि सब कहने लग गए कि ये तो छुट्टी ही ले लेगी इस दिन, तो इसलिए इसे इसकी टर्न ना ही लगाई जाए तो अच्छी बात है। उस दिन मुझे बहुत फील हुई ये बात और आ, मैं घर पे बाबा का कमरा है वहाँ मैं बैठी और मुझे उस दिन बहुत रोना आया कि <clears throat> बाबा क्यों नहीं मैं इस चीज़ को जीत पा रही हूँ। कहीं ना कहीं ये चीज़ थी कि बाहर से सब ये कह रहे थे कि आप ये कर सकते हो, लेकिन मेरे अंदर मैंने उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया था कि मैं कर सकती हूँ। मेरे अंदर सिर्फ यही चीज़ थी कि मैं नहीं कर सकती हूँ और मुझे करना भी नहीं है। इवन तक कि जब मैं सेंटर पर भी आती थी तो सेंटर पर दीदियों को भाषण करता हुआ देखती थी। सेंटर पर यही सेवा करने का मेरा लक्ष्य था कि मुझे आश्रम पे जाना है, एक ब्रह्मा कुमारी जीवन ही जीना है। लेकिन जब दीदियों को स्टेज पर देखती थी तो मुझे यही रहता था कि बाबा ये सेवा तो मुझे कभी नहीं देना, चाहे झाड़ू पोछा बर्तन ये सेवा दे देना, लेकिन ये सेवा नहीं करनी है मुझे। तो बस यही फियर यहाँ आकर के भी मुझे ये रहता था कि ये सेवा नहीं मिलनी चाहिए। तो फिर बाबा ने उस दिन वो बात, मैं लास्ट बात मैंने बाबा से की कि बाबा मुझे ये बाहर निकालनी है अपने जो डर की एक कमी है। तो फिर बाबा ने एक ऐसी पावर मेरे अंदर भरी कि उससे नेक्स्ट डे एक प्रोग्राम था जिसका ऑडिशन टीचर्स ले रहे थे, तो मैं भी उसमें अंदर एंटर कर गई। तो सब बच्चे कह रहे कि आप कहाँ जा रहे हो, तो मैंने कहा कि मैं भी ऑडिशन देने जा रही हूँ। तो उनको लगा कि आप बोल पाओगे क्या, आप गा पाओगे? तो फिर मैंने कहा कि नहीं, मैं करूँगी। बस जब अंदर से वो एक प्रेरणा आ गई, अंदर से एक लगन आ गई। वो एक पावर थी उस परमात्मा की कि जब हम परमात्मा के साथ किसी बात को शेयर करते हैं तो इत, इतनी हेल्प हमें मिलती है कि अपने आप जैसे ही मैंने फर्स्ट लाइन सॉन्ग की सुनाई, उसी समय मुझे सेलेक्ट कर दिया गया और कहा कि आप कल के प्रोग्राम के लिए आप परफॉर्म कर सकते हैं। और फिर मैंने नेक्स्ट डे वो परफॉर्मेंस दी तो सबने बहुत पसंद की वो। बस वहाँ से टीचर का को इतना पसंद आया और टीचर इतने खुश थे, सब आकर के मुझे गले लगा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मेरी उन्नति नहीं थी, टीचर्स मुझे उस डर से बाहर निकलता हुआ देख रहे थे, उनको भी बहुत खुशी थी। मतलब कि लौकिक से भी प्यार था, जब हम स्टूडेंट लाइफ में थे तो टीचर्स का भी इतना प्यार था, बाबा के घर आते थे तो बाबा का भी इतना प्यार था, दीदियों का इतना प्यार था। इसलिए हर उसमें बाबा ने सिखाया। यहाँ सेंटर पर भी आते थे तो सेंटर पर भी हम नई नई चीज़ें सीख कर के जाते थे, घर में जा कर के उस चीज़ों को करते थे। तो कहीं ना कहीं जो रिश्तेदार भी आते थे उनको भी ये लगता था कि ये आश्रम की तरह ही यहाँ घर पर रहते हैं। और जब यहाँ सेंटर पर समर्पित होने के लिए भी आए तो हमें कहीं ऐसा लगा नहीं कि हम किसी अलग स्थान पर रह रहे हैं, हमें यही लगा कि जैसे घर पर रह रहे हैं, क्योंकि घर में भी ऐसा ही वातावरण बना हुआ था और सेंटर पर भी हमें वही वातावरण मिलता था। तो बहुत नाज है मुझे अपने भाग्य पर। बस बाबा ने उस कमी को इस तरीके से ख़त्म कर दिया कि आगे फिर बाबा ने उसी चीज़ के नज़दीक ला दिया और बाबा उसी तरह से ही सेवाएं हमसे लेता जा रहा है। सेंटर पर समर्पित होने के लिए मेरे मन में हमेशा ये उमंग रहता था कि हमेशा एक स्टूडेंट लाइफ यहाँ हमें मिलती है और कहीं ना कहीं एक डिसिप्लिन लाइफ मिलती है, एक सच्चाई सफाई वाला जीवन होता है, जहाँ मनुष्य सुख शांति प्राप्त करने के लिए बहुत ऊंची ऊंची स्टडी करता है, बहुत ऊंचे ऊंचे लेवल पर पहुंच जाता है, लेकिन सुख शांति फिर भी नहीं मिलती। लेकिन यहाँ पर जब हम ये जीवन जीते हैं तो यहाँ वो सुख भी मिलता है, शांति भी मिलती है और ऐसा जीवन अपना बन जाता है कि यहाँ टीचर भी बन जाते हैं, डॉक्टर भी बन जाते हैं, इंजीनियर भी बन जाते हैं। बाप परमात्मा हमें हर चीज़ हमें सिखा देता है और हर लेवल से भी, बाहरी दुनियावी लेवल से भी बहुत ऊंचा बना देता है। मुझे अपने जीवन में हमेशा ये बात याद रहती है कि जो हुआ अच्छा, जो हो रहा है अच्छा, और आगे जो होगा बहुत अच्छा। बचपन से इस चीज़ को लेकर के ज्ञान में जब मुरली हम सुनते थे, हालांकि कोर्स नहीं किया है किसी से भी, लेकिन मुरलियाँ बचपन से सुनते आए तो वैसे ही वो ज्ञान धीरे-धीरे पक्का होता चला गया। और आज तक उस बात को गांठ बांध के रखा है, बाबा की बात को, जिसको बाबा कहता है ड्रामा, कि ड्रामा कल्याणकारी है, हर बात में कोई ना कोई कल्याण है। कहीं ना कहीं उस कल्याण को देखने में हमें वक्त लग जाता है। कई बार कोई चीज़ जल्दी सामने आ जाती है, कई बार कई सालों बाद सामने आती है कोई बात, लेकिन उस समय के बीच में अगर हम परेशान हो जाते हैं, टेंशन में आ जाते हैं, तो हम बहुत सारी एनर्जी अपनी गंवा देते हैं। लेकिन अगर इस बात को याद रखते हैं, कोई भी बात आती है कि इस बात में ज़रूर कोई ना कोई कल्याण है, तो बस उस कल्याण का हम इंतज़ार करें और हमें ज़रूर नज़र आएगा। इस बीच में हमें अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करनी है। तो इस तरह से एक और बात मुझे हमेशा याद रहती है कि जैसे हम बचपन में कंजका रूप में हर कन्या को पूजा जाता है, जिस समय उसे शायद ये याद भी नहीं होता या उसे उस स्वरूप की स्मृति भी नहीं आती है कि वो एक शक्ति के रूप में सब उसे पूज रहे हैं, और क्योंकि उसके अंदर उस समय एक इतनी पॉजिटिव एनर्जी है कि वो उससे एट अ टाइम फ्लो होती है और सामने वाले उसे उसी नज़रिए से देख रहे होते हैं। तो बस ये चीज़ थी कि क्या हम ऐसा ही जीवन आजीवन नहीं जी सकते हैं? क्या ऐसे ही शक्ति स्वरूप में अगर हम रहें तो क्या इस जीवन को और मूल्यवान नहीं बनाया जा सकता है? तो ऐसी कुछ विशेष बातों को मैं हमेशा अपने साथ गांठ बांध करके चलती हूँ, जिससे मुझे और दूसरों को भी ये अनुभव यही रहता है कि आप हमेशा खुश रहते हो, हर कार्य को हंसते खेलते कर लेते हो, क्योंकि अंदर से बिल्कुल निश्चिंत रहते हैं तो बाहर कर्मों में भी वही चीज़ नज़र आती है। तो सभी भाई बहनों से भी यही अनुरोध है कि वो सभी भाई बहन इन बातों को, जो भी बातें हमें अपने जीवन में हमने सुनी हैं, उन बातों को अपने जीवन का अनुभव बनाएं, उन बातों को अपने जीवन में स्वरूप में लाएं, तब वो ज्ञान की बातें हमें आनंद देंगी। सिर्फ सुनने मात्र तक उन बातों को ना रखें। और जो दूसरे लोग हमें कहते हैं आप कर सकते हो, उस चीज़ को अपने जीवन में देखें कि यस मैं कर सकती हूँ, तो ज़रूर वो शक्ति कार्य करेगी। तो आप सभी भाई बहनें सेंटर पर आएँ और सेंटर पर आकर के इस राजयोग मेडिटेशन का भरपूर लाभ लें। आज के समय में ये राजयोग सीखने के लिए समय निकालना नहीं है, लेकिन ये आज के समय की ज़रूरत है। तो आप सभी भाई बहनों का प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय में बहुत बहुत स्वागत है। ओम शांति।